Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबी लीग का जो मैच होने वाला है फोनिक्स वर्सेस हॉस्टन रॉक्स के बीच में। दोनों टीम में अगर कंपैरिजन करें तो फोनिक्स का डिफेंस प्लस ऑफेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और हॉस्टन रॉक्स अपने लास्ट के फाइव आउट ऑफ फाइव मैच के साथ लॉस आ रहे और फोनिक्स अपने लास्ट के दोनों मैच यहाँ पर विन के साथ आ रही। तो प्रोबेबली हाई चांसेस है कि यहाँ पर फोनिक्स आज का मैच यहाँ पर इजीली विन कर लेंगी अगेंस्ट यहाँ पर हॉस्टन रॉक्स। बाकी यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले बात करेंगे वीडियो में injury updates plus probable starter, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगी Telegram चैनल पर। Telegram चैनल के लिंक आपको मिल जाएंगी कमेंट बॉक्स में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर दोनों लिंक वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको यहीं से मिल जाएंगे। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates. पहले फोनिक्स, फोनिक्स की तरफ से आपको क्रिस पॉल स्टार्ट करते देखेंगे पॉइंट गार्ड से, बॉल हैंडलिंग का काम संभालते हैं, असिस्ट इनका बहुत ज़्यादा बेटर है और उसी के साथ साथ यहाँ पर पॉइंट से भी पॉइंट देंगे। बकर फील्ड गोल से शॉट्स तो बहुत ज़्यादा ट्राई करते हैं लेकिन मिस भी उतने करते हैं। यमब्रिज स्टार्ट करते हुए देखेंगे स्मॉल फॉरवर्ड, क्राउडर स्टार्ट करेंगे पावर फॉरवर्ड और रेंडर एंटोनी जो कि यहाँ पर लास्ट मैच खेले नहीं थे उनकी जगह पर यहाँ पर मैगी ने स्टार्ट किया था और उसी के साथ साथ थोड़ा सा टाइम इंक्रीज हुआ था कमिस्की का भी। तो डेंड्रे एंटोनी आज का मैच में भी यहाँ पर फिलहाल कंफर्म नहीं खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे। फिलहाल यहाँ पर इनके ऊपर है GTD game time decision, serious injury नहीं, प्रोबेबली आज का मैच यहाँ पर इनको खेलना चाहिए। अगर यहाँ पर ये आज का मैच खेले तो वन साइडेडली यहाँ पर फोनिक्स जो है तो आज का मैच यहाँ पर ईजिली विन कर लेंगी। अगर इस टीम की तरफ से जो स्टार प्लेयर और इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनके बारे में अगर बात करूँ तो क्रिस पाउल और डेंड्रे एंटोनी, इनका कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा बेटर है। क्रिस पाउल बहुत ज़्यादा असिस्ट करते हैं डेंड्रो एंटोनी की तरफ और डेंड्रे एंटोनी यहाँ पर इजीली यहाँ पर डंक कर देते। तो यहाँ पर ये दोनों का कॉम्बिनेशन डेंजरस है और उसी के साथ साथ बहुत ज़्यादा पॉइंट यहाँ पर ये दोनों कर देते। बाकी दोनों खेलते तो दोनों इंपॉर्टेंट, यहाँ से आप ब्रिज के साथ क्रेडिट अवेलेबल है तो लेकर जा सकते हो। अगर यहाँ पर डेंड्रे एंटोनी नहीं खेले तो क्राउडर का जो यहाँ पर रोल होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा रिबाउंड कलेक्ट करने में। अगर डेंड्रे एंटोनी नहीं खेले तो क्राउडर को आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। वैसे भी क्राउडर रिबाउंड से भी आपको पॉइंट दे देंगे। अगर थ्री पॉइंट इनके करेक्ट हो गए, थ्री पॉइंट पे अच्छा खासे शूट कर लेते, वो कनेक्ट हो गए तो फिर अच्छे खासे पॉइंट दे देंगे और टेन क्रेडिट में एज ए क्रेडिट से और बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगी। बकर को मैं मेरे टीम में यहाँ पर मैं भी रखने वाला नहीं हूँ क्रेडिट के इशू के चलते। अगर यहाँ पर आपको टीम ने बकर को रखना है तो थोड़ा सा आपको अदर जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उन पर रिस्क लेना पड़ेगा। बाकी बकर शॉट्स तो बहुत ज़्यादा ट्राई करते लेकिन मिस भी बहुत ज़्यादा करते, तो इतने बेटर प्लेयर मुझे यहाँ पर फिलहाल लगे नहीं लास्ट सीज़न और इस सीज़न में भी। बाकी बहुत ज़्यादा लोग तो इनको प्रीफर कर रहे हैं, लेकर जा सकते हो। अगर इनको यहाँ पर पिक करना है तो अदर जो प्लेयर है उनके साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बाकी फिलहाल अगर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ तो लास्ट मैच यहाँ पर खेले नहीं थे डेंड्रो एंटनी, प्रोबेबली आज का मैच यहाँ पर ये आपको खेलते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में ब्रिजेस का परफॉर्मेंस बेस्ट टाइम मिला था और ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया था और ब्रिजेस ने यहाँ पर इनको कमबैक किया था। थर्ड हाफ के बाद यहाँ पर ये टीम जो थी तो दस पॉइंट दस या फिर बारह, शायद बारह पॉइंट से पीछे चल रही थी, लेकिन लास्ट फोर्थ हाफ में इन्होंने कमबैक किया और दो पॉइंट के मार्जिन से वहाँ पर वो मैच यहाँ पर विन कर लिया।
यानी यहाँ पर 14 पॉइंट का यहाँ पर इन्होंने डिफरेंस यहाँ पर फोर्थ हाफ़ में यानी लास्ट के टेन मिनट में यहाँ पर कवर कर लिया था। क्रिस पाउल की अगर बात करूँ तो लास्ट जो सेशन था उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था। फील्ड गोल से यहाँ पर बहुत कम यहाँ पर शॉट्स के लिए गए थे, लेकिन असिस्ट देख लेना 18 असिस्ट लास्ट मैच में। और ये ऐसा प्लेयर है जो कि हर मैच में आपको टेन प्लस असिस्ट हर मैच में देता हुआ आ रहा है। और इनका जो करियर हाईएस्ट है वो twenty two assist career highest इनके असिस्ट है। बाकी लास्ट मैच में एटीन असिस्ट कर चुके हैं, जिसमें से यहाँ पर फोर्टीन पॉइंट सेवन रिबाउंड और एटीन असिस्ट इनके लास्ट मैच में आए थे। और जो असिस्ट करते तो वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर पासेस के देते हैं मगई और कमिंस्की यानी सेंटर के प्लेयर को, ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्रिस पॉल और सेंटर के प्लेयर सेंटर के जो प्लेयर होते हैं उनका यहाँ पर रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टीम में। बकर फील्ड गोल से बहुत ज़्यादा शॉट्स, लेकिन हर मैच में आपको मिस भी उतने ही ज़्यादा करते हुए देखेंगे। क्राउडर का परफॉर्मेंस लास्ट मैच में ठीक ठाक आया था, क्रेडिटिव इशू जो क्रेडिटिव उसके अकॉर्डिंग बेस्ट परफॉर्मेंस आप इसे कह सकते हो, फाइव असिस्ट और एट रिबाउंड और थर्टीन पॉइंट। महँगाई जिन्होंने यहाँ पर स्टार्ट किया था डेनियल एंटनी की जगह पर परफॉर्मेंस बेस्ट आया था। और जो इनके यहाँ पर बैकअप्स जो बेंच से सेंटर के प्लेयर थे वो थे कमिंस्की, और कमिंस्की का भी परफॉर्मेंस लास्ट मैच में बेस्ट आया था। तो ये इस टीम के यहाँ पर स्ट्रेंथ है, सेंटर प्लस यहाँ पर पॉइंट गार्ड, यहाँ से बहुत ज़्यादा पॉइंट यहाँ पर ये टीम कलेक्ट कर लेती है। अगर इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ की अगर बात करूँ तो यहाँ पर इस टीम की तरफ से पाइना में भी आज का मैच यहाँ पर खेलते हुए दिख सकते हैं। फिलहाल अगर यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर क्रिस जॉनसन इनके यहाँ पर बेंच प्लेयर अवेलेबल है, उसी के साथ साथ यहाँ पर सारे यहाँ पर खेलने रहे और आपको यहाँ पर एज अ बेंच प्लेयर यहाँ पर कमिंस्की खेलते हुए दिखेंगे। और मगी इनके यहाँ पर दोनों यहाँ पर सेंटर फॉरवर्ड के प्लेयर है। लास्ट मैच में इन दोनों को टाइम बेस्ट मिला था और मैगी ने तो लास्ट मैच में स्टार्ट भी किया था, लेकिन कमिंस्की इनको लास्ट मैच में टाइम बहुत ज़्यादा मिला था। अगर लास्ट मैच के परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ, इनकी जो बेंच स्ट्रेंथ थी जिसमें से आपको कमिंस्की का बेस्ट, क्रिस जॉनसन का परफॉर्मेंस टाइम अच्छा खासा मिला था, लेकिन परफॉर्मेंस एवरेज रहा था। सीमेंट जो कि यहाँ पर इनके पॉइंट गार्ड के प्लेयर है, अगर यहाँ पर आज का मैच यहाँ पर खेलेंगे जो इनके यहाँ पर क्रिस पाइना जो कि यहाँ पर गार्ड के प्लेयर है, अगर यहाँ पर ये खेले तो फिर यहाँ पर सेलमैन का आपका टाइम कम होता दिखेगा। फिलहाल इन पर भी गेम टाइम डिसीजन कंफर्म नहीं है, खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे। तो यहाँ पर ये है इस टीम के यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ और सभी जो मैच प्लेयर है तो सभी यहाँ पर ऑलमोस्ट हर मैचेस में बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं। हॉस्टन रॉक्स की तरफ से अगर यहाँ से बात करूँ तो हॉस्टन रॉक्स की तरफ से आपको ग्रीन स्टार्ट करते हुए दिखेंगे, पॉइंट गार्ड के प्लेयर है, रिसेंटली मैचेस में बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं। उसी के साथ साथ काई पोर्टर शूटिंग गार्ड से स्टार्ट करेंगे, जॉनसन टेट स्टार्ट करेंगे स्मॉल फॉरवर्ड से, क्रिस वुड स्टार्ट करेंगे सेंटर से और आपको फॉरवर्ड से, और आपको यहाँ पर सेंटर से स्टार्ट करते हुए दिखेंगे आज का मैच। डैनियल थेसिस जो कि यहाँ पर लास्ट मैच के लिए नहीं थी इंजरी से रिलेटेड, बाकी आज के मैच में भी फिलहाल यहाँ पर कंफर्म न्यूज़ नहीं है, G T D game time decision है, लेकिन यहाँ पर उनकी जगह पर अगर ये नहीं खेले तो शंघाई जिन्होंने लास्ट मैच में स्टार्ट किया था वो आपको स्टार्ट करते हुए दिखेंगे। और शंघाई ने लास्ट मैच में पर्सनल फाउल बहुत ज़्यादा कर दी थी, इसके चलते इनको टाइम बहुत कम मिला था।
बाकी इस टीम की तरफ से स्टार प्लेयर और इंपॉर्टेंट प्लेयर की अगर बात करूँ तो क्रिस वुड इस टीम का यहाँ पर स्टार प्लेयर है। उसी के साथ साथ यहाँ पर काई पोर्टर, इनको यहाँ पर पिक कर सकते हो। ग्रीन का लास्ट मैच का परफॉर्मेंस बेस्ट, तो ये तीनों प्लेयर बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं। उसी के साथ साथ टेट, जिन पर भी यहाँ पर लास्ट मैच में गेम टाइम डिसीजन था लेकिन खेले थे और अच्छा खासा परफॉर्मेंस देकर गए थे। अगर तैंतीस खेलेंगे तो फिर यहाँ पर एज ए क्रेडिट से और one of the best pick आपको यहाँ से मिल जाएगा। अगर यहाँ से इस टीम की तरफ से लास्ट मैच का अगर परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ तो काई पोर्टर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस बेस्ट परफॉर्मेंस स्टील बहुत ज़्यादा कर दिए थे। उसके बाद एक ब्लॉक आया था, एट असिस्ट फाइव रिबाउंड और इलेवन पॉइंट इनके तरफ से आए थे। ग्रीन का परफॉर्मेंस लास्ट मैच में कई बेटर था, थ्री पॉइंट शूट इन्होंने बहुत ज़्यादा किए थे। ऑलमोस्ट यहाँ पर टेन यहाँ पर इन्होंने थ्री पॉइंटर शूट किए थे, जिसमें से फाइव इनके कनेक्ट हो गए थे, तो फिफ्टी परसेंट शॉट्स इनके कनेक्ट हो गए थे थ्री पॉइंटर से। Twenty four point two rebound five assist Chris Wood इस टीम के स्टार प्लेयर है। हर मैचेस में आपको पॉइंट प्लस रिबाउंड ऑलमोस्ट यहाँ पर हर मैचेस में ट्वेंटी प्लस पॉइंट और ट्वेल्व टू थर्टीन प्लस यहाँ पर रिबाउंड देंगे। तो बेस्ट यहाँ पर पीपी चॉइस के लिए यहाँ पर इनको सेलेक्ट कर सकते हो। जॉनसन टेंट का परफॉर्मेंस लास्ट मैच में बेटर आया था। उसी के साथ साथ सेंगाई पर्सनल फाउल बहुत कम कर दी थी, उसके चलते यहाँ पर मार्टिन जूनियर का टाइम अच्छा खासा यहाँ पर इंक्रीज हुआ था। नोवा को भी एवरेज यहाँ पर फोर्टी फिफ्टी मिनट हर मैचेस में यहाँ पर मिलते हैं। ऑगस्टी लास्ट मैच में इनका थोड़ा सा यहाँ पर टाइम इंक्रीज हुआ था, रीज़न था, और बकर का भी टाइम यहाँ पर इंक्रीज हुआ था। बाकी उसका रीज़न था कि इनके जो यहाँ पर गार्ड के प्लेयर है गोर्डन, ये फिलहाल लास्ट मैच खेल नहीं रहे थे और इनके बारे में कोई भी इंजरी न्यूज़ आई नहीं थी। सेम आज के मैच में जीटीडी गेम टाइम डिसीजन है, वो नहीं खेल रहे थे तो उनकी जगह पर बकर का टाइम इंक्रीज हुआ था। उसी के साथ साथ टाइम यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा खासा मिला था ऑगस्टी को, जो कि यहाँ पर हर मैचेस में इनको मिलता है, तो यहाँ पर इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं। लेकिन इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ है मार्टिन लास्ट मैच में बेस्ट टाइम यहाँ पर खेल कर आ रहे। उसी के साथ साथ अगर आज का मैच फिर से यहाँ पर गोल्डन नहीं खेले तो गोल्डन की जगह पर आपको बगैर अच्छा खासा टाइम यहाँ पर खेलते हुए देख सकते हो और एज ए क्रेडिट से और आप इनको प्रीफर कर सकते हो। उसी के साथ साथ अगस्टी इनके पास यहाँ पर सेकंड जो गार्ड के प्लेयर है इनको भी आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। नोबा एक बेटर टाइम बेटर टाइम यहाँ पर खेल कर आ रहे Augustine as a credit से और इनको भी आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। अगर यहाँ से गोर्डन नहीं खेले, अगर गोर्डन खेलते तो बेंच से सबसे ज़्यादा टाइम गोर्डन को खेलता मिलता है और हर मैचेस में गोर्डन टेन प्लस पॉइंट और रिसेंटली मैचेस में शूट कर कर आ रहे हैं। बाकी यहाँ पर Martin as a credit और प्रीफर कर सकते हो। नोवा फिर भी यहाँ पर ये आपको क्रेडिट और मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर ये जीएल के लिए प्रीफर बकर, उसी के साथ साथ मार्टिन को स्मॉल लीग में लेकर जा सकते हो। गोर्डन खेलते तो इनको भी स्मॉल लीग में प्रीफर कर सकते हो। अगस्ती बेस्ट क्रेडिट सेवर है, इन्हें आप स्मॉल लीग में कंसिडर कर सकते हो। तो बाकी ये ये इस टीम के यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ है और इन प्लेयर को टाइम बेंच से अच्छा खासा टाइम मिल सकता है। अगर यहाँ पर बात करूँगा ड्रीम टीम तो क्रिस पाउल इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसी के साथ साथ अगर यहाँ से बात करूँ बगर को बहुत ज़्यादा लोग लेकर जा रहे हैं, मे बी मैं यहाँ पर इनको मिस कर लूँगा। बाकी पोर्टर जो कि यहाँ पर लास्ट मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं, assist plus point steal block बहुत बढ़िया इन्होंने किए थे। यहाँ से अगर बात करूँ तो आपके पास मार्टिन का ऑप्शन अवेलेबल है, उसी के साथ साथ ब्रिजेस का ऑप्शन अवेलेबल है। क्रिस वुड इंपॉर्टेंट प्लेयर है, उसी के साथ साथ यहाँ पर बेस्ट पीपी चॉइस और एसपी चॉइस भी आप इनको कंसिडर कर सकते हो।
डेंड्रे एंटनी अगर खेलेंगे तो फिर मेरे टीम में यहाँ पर डिफ़ॉल्ट होने वाले हैं। अदर प्लेयर की अगर बात करूँ तो यहाँ पर कमिंस्की और मगाई दोनों दोनों में से किसी एक को अच्छा खासा टाइम आपको दोनों दोनों में से कोई एक अच्छा खासा टाइम आपको खेलते हुए देखेंगे। लास्ट मैच में दोनों का परफॉर्मेंस बेस्ट आया था। थीसिस अगर यहाँ से स्टार्ट करते हो तो मेरे टीम में होने वाले थीसिस, बाकी बचते ट्वेंटी फोर क्रेडिट जिसमें से मेरे टीम में होने वाले ब्रिजेस। अगर आप यहाँ पर ब्रिजेस को थोड़ा सा इग्नोर करते हो तो फिर आपके टीम में यहाँ पर ग्रीन आ जाएंगे, लेकिन ब्रिजेस थोड़े से मुझे इंपॉर्टेंट प्लेयर लग रहे हैं और क्राउडर जो कि यहाँ पर डिफेंसिवली अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हैं, तो ये इनको यहाँ पर मैं पिक कर लूँगा। सभी स्टार्टर है, इनको मैंने यहाँ पर कंसिडर किया है। बाकी अगर यहाँ से मैं बात करूँ तो यहाँ पर मार्टिन मेरी टीम में इकलौता ऐसे प्लेयर है कि जो खेलेंगे यहाँ पर as a bench player. Martin की जगह पर एट क्रेडिट में आप यहाँ पर ऑगस्टी को भी ले सकते हो। फिलहाल बचते एट क्रेडिट और एट क्रेडिट में आपके पास यहाँ पर कमिंस्की भी आ जाएंगे और मगाई को VISION11 में पिक कर लेना। फिलहाल यहाँ पर कमिंस्की अगर आपको प्रीफर करना है तो फिर यहाँ पर कमिंस्की के साथ यहाँ पर जा सकते हो। तो ये कुछ कॉम्बिनेशन है, इसके साथ जा सकते हो। मैच वन साइडेडली होगा तो यहाँ पर कमिंस्की को अच्छा खासा टाइम मिल सकता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि अपोनेंट जो टीम है तो एक वीक टीम है और ये जो टीम है अगर यहाँ पर इस टीम में डेंड्रे एंटनी खेलते तो प्रोबेबली ये टीम यहाँ पर मैच को वन साइडेडली कर करवा देंगी, तो फिर यहाँ पर आप कमिंस्की को यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। तो ये मेरा ड्रीम इलेवन कॉम्बिनेशन। बाकी जो भी फाइनल टीम और फाइनल अपडेट रहेंगी वो आपको मिल जाएंगी। फाइनल लाइनअप आने के बाद अगर ऐसे S P V P choice की अगर बात करूं तो best S P choice Chris Paul, best P P choice Chris Wood, दोनों में से एस पी वी पी आप रोटेट भी कर सकते हो। दोनों प्लेयर बेस्ट है, दोनों की स्ट्रेंथ अलग अलग है। क्रिस पॉल आपको पॉइंट प्लस रिबाउंड से पॉइंट देंगे, क्रिस वुड आपको सॉरी पॉइंट प्लस असिस्ट से पॉइंट देंगे, क्रिस वुड आपको पॉइंट प्लस असिस्ट और ब्लॉक भी बढ़िया कर लेते हैं, सॉरी पॉइंट प्लस रिबाउंड और ब्लॉक भी अच्छा खासा कर लेते। तो यहाँ से point plus rebound, point plus assist, ये दोनों का यहाँ पर स्ट्रेंथ है और दोनों यहाँ पर हर मैचेस में रिबाउंड रिबाउंड हो या फिर पॉइंट हो या फिर असिस्ट हो या फिर पॉइंट हो, तो हर सेक्शन से हर मैचेस में परफॉर्मेंस दे देते। तो S P V P rotate भी कर सकते हो। बाकी यहाँ पर इस टीम की तरफ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है तो वो क्रिस वुड ही है, तो यहाँ पर आप प्रीफर कर सकते हो, क्रिस वुड को आप बना सकते हो एज ए यहाँ पर एस पी। फिलहाल यहाँ पर अगेंस्ट यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टीम के साथ खेल रहे तो यहाँ पर इतना ईजी होने वाला नहीं। फिर भी आप जो इनके यहाँ पर सेंटर के प्लेयर है, अगर डेंड्रे एंटनी खेलेंगे तो फिर मेरे क्रिस वुड होने वाले पीपी, अगर डेंड्रे एंटनी नहीं खेलते तो मेरे क्रिस वुड होने वाले एसपी। तो ये चेंजेस के साथ आप यहाँ से जा सकते हो। तो ये मेरे ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, अगर कोई चेंजेस लाइनअप में हुए नहीं, अगर कोई चेंजेस होते तो फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। होप गाइस वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।